जो तुम्हार पास next chapter है वो है special purpose book है जिसे हम करेंगे cash book देखो भाई यह जो हमार पास chapter का नाम डालो सब देखो भाई यह जो हमार पास chapter है ना इस chapter के अंदर तुम्हें पहले समझना क्या है यह चीज़ देखो जैसे मान के चलो मैं तुम्हें जनल एंट्री वगेरा करवाई थी ठीक है जो तुम्हारी जनल एंट्री हुई थी ना उसके आंदर तुम्हें ने क्या देखा था कि हम किसी एक account को debit करे थे किसी account को करें थे credit ठीक है इस तरीके स और था मतम्हें किसी account को कर दिया किसी एकाउन कोबने किया क्रिडिट फिर मैं तरह लेजर पोस्टिंग सिखाये थी इसको लेजर पोसटिंग नहीं आती उसकी पुरी की पूरी वीडियो देखलो फाइदें में रहूँगे ठीक है जो भी दो यह रेकापस का ठीक है मुस्किल से मुस्किल एक घंटे क हो गया ठीच है और किसी अगर कोई परसन है उसके का हां लिए था और जो तुमने क्या कि अगले जो है और capital बना लिया bank एकाउंट बना लिए बैंक कर टाले सारे इक बना रहे ना ठीक कि अब्में ठीक है जितने भी तुमने में देख लो कि होता क्या क्या है है देखो सबसे पहले मेरा जो हमार पास जो book है ठीक है उसके बारे बतार हूं परिज कुछना सुरू कर एक बार किया लीक्त for preparing castbook reasons for preparing cash book Preparing Cash Book reasons for preparing cash book हमें cash book अलग से बनाने की जरुत क्यों पड़ती है हमने तो पहले ही बना रखा है तो दुबारा बनाने की जरुत क्यों पड़ रही है सबसे बड़ी बात हमारे पास होती है जितने भी पैसों का जो आना होता है पैसों का जितना का आना और जाना होता है, वो हमें एक seporate रखना होता है, सबसे बड़ी चीज जोंते हैं अत्वाइफास होता है, है, तो हमगो इसके बारे लिए पड़ेंगे, हमेरा पोरा पता होना है, क्सक्रपा के बारे बिकॉस इट इस डिफिकल्ट तूद लिकॉर्ट अल्ड ट्रांसेक्शन अल्ड ट्रांसेक्शन्ज इन सेम भूंग भाई एक यह बूबक के अंदर सारी की सारी ट्रांसेक्शन रिकॉर्ड करते ना तो बहुत ज़्युद्ध हो जाता है ठीक है इसलिए इस बुक को जो cash book है उसको हम अलग से prepare करते हैं कितना cash मेरे पास आया, कितना cash चला गया कितना मेरे bank में balance आया, कितना bank से balance चला गया भई मैंने BRS पढ़ा है था तो BRS के अंदर जो भी हम mistake ढूंडेंगे कहां से ढूंडेंगे भई जो हमने cash book बनाई है इसमें से ठीक है और जो दूसरा हमारे पास कहाई कि जो bank की statement है उससे ठीक है, जब तक हमारे पास cash book नहीं बनी होगी तो bank की statement कहां से बनेगी, bank की statement बनने नहीं वाली है ठीक है, और चलो ठीक है, मालो bank वाले तो बनाते है statement हमारी उस statement को हम अपने cash book से compare कैसे करेंगे जब हमने cash book बना रखी हो तो कभी तो compare करेंगे न ठीक है अगली heading डाल के चलो इसमें सुनो इसमें डाल लो पहले classification of books classification of books और उसके नीचे पहला hashtag डाल के लिख लो देखो जमार पास पहला है उसके नदर तुम्हें लिखके चलना है कि पहला पॉइंट डाल लो इसमें पहला special purpose book और दूसरा हमारे पास है special journal और subsidiary book और इस पेसल जर्नल और subsidiary भाई इन तीनों का मतलब सेम है ठीक है मैं जो तुम्हें बुक बुक लिखवाया ना पहला मेरे पास है special purpose book है दूसरा special जिसको जर्नल बोलो या फिर subsidiary book बोलो ठीक है यह सारे सारे क्या है सेम है पहला मैंने क्या लिखवाया है इस special पर पर पास book है उसके बाद दूसरा मेरे पास है special journals है और तीसरा क्या है कि हमारे पास जो तीसरा है वो है subsidiary books है ठीक है यह तीन चीजे भाई इन तीनों का मतलब सेम होता है ठीक है हम जितनी भी entry record करते हैं वो सारी की सारी इसी के अंदर होती है ठीक है अब सुनो भाई तुम्हें न सबसे बड़ी बात अभी तक मैंने क्या क्या चीजे करवा रखी है ठीक है जिनल चीजाप करवाई था जチャンネル एंट्री के बाद जैब मैं तुम्हें क्या लेजर करवाई है उसमें सबसे बडूरी बात क्या देकिंग वो यह होगी कि हम जितनी भी ट्रांसेक्स करते हैं अगर किसी अलग का नाम आ हम उसका account बना आएते हैं तुरंती ऐसी होता है ठीक है लेजर के अंदर नपा यहीं होता है अगर किसी एक अलग का जैसी नाम आगे ना हम उसका क्या करेंगे account बना देंगे ठीक है और तो कुछ होता नहीं इसके अंदर अब न जो इसके निचानल लिखना सुरू करो और सब डिवीजन बुक्स जैफिर सब डिवीजन ओफ जर्नल सब डिवीजन ओफ जर्नल देखो भई तुम्हें सबसे इंपोर्टेंट बात समझनी क्या है इसके इन दर मैंने क्या heading डलवाई है मैंने बना classification of प्रक्स त्युक्त है और सब डिवीजन ओफ जर्नल जो जबनला उसको क्या करेंगे बासंद आरी है कि जो मिरे पास है वो है जब डिवीजन ओफ सब्सक्राइब आए जैनल के अंदर हमें पता कितने एक बन सकते हैं जैनल के बता नहीं है कि कितने एक अंदर सबसे important बात क्या देखने होती जितने भी हमार पास एक अगल जाये जितने भी इसके अंदर जो हम हर पास कहेंगी जितनी बात लिखवाओंगा जिसको हम अलग से क्लासिफाइब करेंगे उन चीजों को लिखना है सबसे पहले मेरे पास लिखेंगे क्या है इस दूसरा है परचेस बुक है और जो फिर मेरे पास तीसरा है वो है sales book देखो अब ना भाई हमारे पास इसका उल्टा हो जाएगा ठीक है purchase book का उल्टा क्या हो जाएगा purchase return book ठीक है तो चौथा क्या है पिर पास purchase return book उसके बाद जो पाँच होआ है वो है sales return sales return return book ठीक है भाई अब ना छटा देखते हैं सुनो सबसे पहले ना हमें यह चीज़ ध्यान लख नहीं है कि भाई जो वार पास cash book है purchase book है पहले इसे बना लेंगे ठीक है दूसरी बात क्या ध्यान लख के चलें देखो वही cash book के अंदर ना साधी की साधी transaction कौन कौन से होगी पता है देखो पहले बता रहा हूँ cash book के अंदर ना column बनेंगे जो मेरे पास cash book है ठीक है उसमें क्या बनेंगे column ठीक है जो मेरे पास cash book है इसके क्या बनेंगे और पास column बनेंगे उस column का नाम से जो क्या क्या होगा पहला मेरे पास आजाएगा single column cash book single column cash book ठीक है भाई ये ना आगे आएगा ठीक है पहला single column cash book दूसरा आएगा मेरे पास double column cash book ठीक है भाई जो मेरे पास third है वो है triple column triple column cash book देखो जो भाई मेरे पास single column cash book होगा इसके अंदर सिर्फ cash की entry होगी ठीक है only cash transactions ठीक है इसमें कहाई सिर्फ cash की transaction होगी दूसरा मेरे पास कहाईगी जो double column cash book है इसके अंदर cash and bank इसमें क्या हो सकता है एक cash होगा दूसरा bank भाई बहुत सारे जगे ना पता क्या होता है cash और bank ना लेनी के बदले पहला cash ले लेते हैं ठीक है and discount ले लेते हैं ठीक है वासन मारी है दोने में से कुछ भी हो सकता है ठीक है यादो cash के जगे बंक लेने cash and bank और टबल कॉलम है और क्या बोलते हैं कि भाई cash and discount ये बोलते हैं कैस हो जाएगा दूसरा क्या है discount हो जाएगा ये सारी बात पढ़ेगी तीसरा जो मेरे पास है जो त्रिपल कॉलम cash book है इसके अंदर तो पूरा आएगा cash आएगा bank आएगा ठीक है और discount ठीक है ये बात सब्सक्राइब आ रही है ठीक तो देखो भाई ये मेरे पास न ये cash book इस तरीकेस होगा पूरा पूरा ठीक कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है ये मेरे पास हो जाएगा दूसरा भाई देखो तो मैंना चोटी सी एक ना वर्ट ध्यान लगना ये इसमें का एंट्री का छोटा सा मतलब समझे लो ऐसी एंट्री जिसमें cash और bank दोनों एक साथ हो ठीक है इसमें क्या है कि एंट्री ओई विद क्या एंड बैंक ठीक थिक है तुम्हें किसका एग्जाम्पल बता देता हूं मैं इसका थो मेरे पास एग्जाम्पल हो जाएगा है वो है cash deposited in bank भाई, bank में मैंने cash deposit क्या होगा? ठीक है? तो क्या करेंगे? देखो bank में अगर मैंने cash deposit कर दिया तो cash कभी फर्क पड़ा, bank कभी फर्क पड़ा ठीक है? तो ऐसी entry जिसके अंदर cash और bank दोनों के अंदर फर्क पड़ी, ठीक है? उसे हम क्या बोलते है? इतनी बात तुम्हें ध्यान रखके चलना है ठीक है? पडिकर तो नहीं इस अंदर अब सुनो, यहाँ पर आजाओ भाई देखो, पहला मेरे पास क्या आता है? cash book, ठीक है? भाई जो journal है हम उसका sub divide कर रहे है journal का पुरा-पुरा divide कर रहे है ठीक है? पहला मेरे पास cash book जितनी भी cash book के बारे बताती है सारा-सारा? ठीक है? दूसरा हमें ध्यान रखना है purchase book ठीक है? भाई purchase book के अंदर जो हम entry करेंगे only cash only credit only credit purchase ठीक है? भाई जो सिर्फ credit का purchase होगा ना हम इसके अंदर सिर्फ उसी की entry करेंगे बास मिला रही है अगला जो sales है इसके अंदर भी only credit credit sale ठीक है? इसमें क्या करेंगे? सिर्फ credit का जो sale होगा उसके entry करेंगे इसमें भी वही होगा credit मतलब कि तुम्हें ध्यान क्या रखना है? सिर्फ जितनी भी cash की transaction होगी भी अब जो सबसे important बात तुम्हें ध्यान रखना है? वो क्या है? अगर बान के चलो कि मैंने मसीन फट्रटेस करिये उसके एंटरी का लिखोंगे के फट्रेसमे गुड्स वगरा आएगे नाँ है ब्रकेस में गूर्ट आएगा सेल्स से भी departmentा ओं Oke कि अगर तो मैं पर्चेस के बदले हां पर लिख दो कि हम इस तरीके सोगा तो यहां पर हमें समझना क्या है अगर ऐसा हो जाए कि में देखो मेरे पास कहें कि कैश में सिर्फ कैश स्क एन्ट्री होगी ठीका पर लुक है उसके अंदर क्या मेरे पास सिर्फ क्रेट पर टिसके अंट्री होगी सेल में stigma त्म 2007ось श一直 एंट्री होगी ठीक है अर्टन के अंदर वही मतु motion सब यह इंदर कि बात होगी ठीक है लेकिन अगर इन सब the चीजों को जोड़के कोई दूसरी बात आती है किए कहा करोगा entry कि अगर इन सब बातों को छोड़के purchase, sale को छोड़के कोई और बात आती है and उसको empty खोंगी वाई उल्टय होनी चीड़ि बैल ना तिक है MasiN purchase करी एन बिल्टिंग purchase कर लिया है तो इस हम्हारी हो होती है वो हमारे होती जर्णल प्रॉपर मैं, की सो भी ये seasons जर्णल में था तो नीचान हो जाóst जा गी जर्णल प्रॉपर में बताओ का आगर पर्षेस और और फ्रोड प्लाइक कर अधर रेंट्री होती है, वह साय आशारी गांगि जर्नल प्लापर के अंदर चाहिए को भिविais य multipटत सब्सक्राइब एक्टानित ना कि विभी तो यहां तक तुमंहें यह बात ने पता होनी कि है। कि इसमें कुण से ब्दिद्ट हथी है। देखो इसमें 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 जो भी sale और purchase होगा वो सारे सारे credit का record करेंगे और अगर cash हुआ ठीक है तो सीधा cash में cash में कोई सी भी transactions आ गई मान के चलो मैंने purchase किया goods cash के साथ उसके entry सीधा कर दो cash book के अंदर ठीक है बासन ना रही है अगर cash या bank कुछ भी आ गया वो सारे entry तुमारी इसी के अंदर होगी ठीक है अब यह होगा मैं तुम्हें एक के question करके सिखाऊँगा सब के ठीक है उस questions को सीखने के बाद फिर्दिम का इसके आए करोगे ठीक है इससे load on कर लो speed में सुनो भई अब जो तुम्हें अगली हरिंग डालो हमार पास है advantages of subsidiary book भई देखो जब भी हमार पास था यह मैं बोल दू कि advantages advantages of subsidies book शुरो advantages of subsidiary book देखो भई हमार पास जो advantages of subsidiary book देखो जब भी advantages की अगर heading आ गई तुम्हें समझना इसका बनाने के फाइदे क्या है advantages का बतब कैसे ऐसे फाइदे क्या है कि हम इस book को बनाए भई बिना इस book के भी तो काम चल सकता है तो जो सबसे important बात जो में ध्यान रखके चली न वो यह है देखो अगर वैसे तो कोई चीज नहीं है ठीक है मैं तुम्हें बता दूँआ ऐसे ही लेकिन ए एक्जाम के परपस करे तुम्हें याद रखके चलना है ठीक है division of work पता देखो पहले के time पे ना क्या हुआ करता था कि एक कोई company होती थी ना उसमें 6-7 accountant काम करते थे ठीक है वो क्या करते थे एक सिर्फ sales समालेगा एक purchase समालेगा एक cash समालेगा ठीक है इस तरीकी सोता सारा सारा कि sale के entry करने वाला कोई और है जो उसके बाद जो machine वगेरा खरीदेगा उसका करने वाला कोई और है जो सिर्फ cash की transactions करेगा वो कोई और है ठीक है बाहर जाने वाला सिर्फ बाहर से बाहर का काम रखने वाला वो कोई और है इस तरीके से अब क्या हो गया है software बन गए एक ठीक है उसी software के अंदर सारा का सारा काम हो रहा है cash purchase सारा का सारा उसी हम हो रहा है ठीक है ये चीज़ मैं ध्यान अगनी है अब देखो तो मेरे पास कहेगी सबसे पहले क्या होता है यहाँ पे division of work होता है ठीक है ये अच्छा मैंने बता है ये चीज़ पहले होती थी ठीक है यह होता है न क्या बोलते से रिलाइंस पर चले जाओ तो भी ठीक है नीचे बहुत सारा grocery का समान रखा है मतलगी हर एक टाइब का समान रखा है उसमें जो भी stock आता है ठीक है वह क्या है कि एक ही जना control करेगा उसको लेकिन उसमें क्या अलग-अलग accountant बैठे होते हैं कि भाई तो इसका समा लेगा तो इसका तो इस अलग तरीके से ठीक है तो देखो अबने हमार पास कहाई कि पहले हुग अगदर division of work अब एक ही बंदा कर लेता है वैसले लेकिन तुम्हें क्या ध् आधार रख रहे है इस पेसलाइजेशन अद्ध एक हैं अधिस का मतला समझो क्या होता है थीक्या मेरे पास है धीक है अधर जैसे महलूर्म इस पेस्ट लाइजिशन करते हमें दो जो सबसे इंपोटेंट बास मजनी है वो ये है कि अगर बालो एक बंदा है मैं इसको एक ही काम दू बार बर करने के लिए तो इसकाम परफ़ेक्ट नहीं जाएगा वह तुम से रोज बोलू कि भाई यह उठा पैन ठीक है यह चितर बन होते हैं ठीक है वह क्या है कि एक टीचर एक सब्सक्राइब बढ़ा रहा है वह जो है न उसमें परफेक्ट होना चाहिए ठीक है वह परफेक्ट होता है वैसे ठीक है उसको तुम कुछ भी पूछ लगा ना सारव सारव पता देगा ठीक है और बात अलाग है बहुत साइड सार में ठीक है मतबकी जो भी काम वोगा तुम्हारा वह सबसे अच्छे तरीके से होगा ठीक है अगला मेरे पास सेविंग ओफ ताइम saving of time ठीक है और क्या होगा भई टाइम की बच्छत हो जाती है ठीक है आदेको next है availability of information availability of information ठीक है जो हमारे पास information क्या है कि वो हमेशा available रहती है ठीक है जैसे मालब मुझे सिर्फ मुझे मुझे पता लगाना है कि जो purchase कितने का हुआ है वो बताओ ठीक है sales कितने का हुआ है वो बताओ तो यह सारे के सारे होते हैं ठीक है पेषी किर्फ फाट फेटरी बतानी कितने का पर्चेस किया है तो Such यह सारा पता लगाना extend तो कहां से प्टा लग लगां बेंगे से पता लग जाता है ठीक है मैं कि से पाशा दिपार्टमेंट के पाशा ऑठाऊ हुआ थो तारी गाँश्ट कर दो में चthoseको है वह है नियुन है कि फैसिलिटी इन चेकिंग करने में बहुत जाता प्रूइंद फैसलिटी होती है सै मालुम मैं खहता हूं कि समान कितने का पढ़ा है को डाउन के बहुंदर पर इस लिए एक पेटी के दाम कितने का है जी 4 और तो सोला जार ओने चाहिए न तो यहां पर बस बाराज़ दिखा रहेते हैं लिए तो अगर मुझे चेक करना होगा तो भी कहें चेक हो जाता है ठीक है फिर नेक्स मान के चलो कि मारपास है responsibility आ जाती है ठीक है अगर देखो मैं responsibility किस बात कि आती है कि जैसे मान के चलो कि एक कोई बन्दा है वो सिर्फ डिपार्टमेंट का है ठीक है तो सेल्स की सारी की सारी responsibility उसके पास होगी यह कम जादा कैसे हुई ठीक है वो मतब्सकि बाहर से अगर मान के चलो कि किसी स्टॉक की एंट्री होई ठीक है तो वो जो सटॉक है तुने इसके एंट्री क्यों नहीं करी और करी तो गल्द क्यों करी तो क्योंग वह सारी किसा मोसिंटिक है उसी sales डिपार्टमेट में के पास आजाएगी ठीक है को इसके अंदर फिर सुनों वह जो हमारे पास ना यह सारे जो टोटल छह हाँ आपने होगी ठीक है देखो अब सबसे पहले मैंने ना वही दुबारा सेम चार्ट बनाओ हमें यह अगली हैटिंग डाल लो कैस बुक कि सब्सक्राइब कैस्प्राइब इसका तीन पार्ट होंगे कि हाँ बास ना रही है पहला मेरे पास क्या है कि सिंगल कॉलम कि डवल कॉलम ठीक है फिर क्या एपर सब्सक्राइब और तुमद्स कोफ्टाइब कि के अंदर क्या होगा कि जो सिंगल कॉलम में इसमें हम किएगी सिर्फ किज हैंट्रोंगे जो कि करेंगे जो हमारे पास सिर्फ इसमें कैस्ता कॉलम मने सकते एंट्री लेकिन सिर्फ डबल जो कॉलम है ठीक है इसमें किया एक कैस्त हो सकता है दूसरा बैंक हो सकता है या फिर कैस्त और डिसकाउंट हो सकता है ठीक है फिर सुनो जो triple column है जो triple column के अंदर के पास cash bank और discount तीनों के तीनों होंगे ठीक है मेरे पास अमेरिका सब के तुम्हें format बनवा दे रहा हूं ठीक है format के आगे देखना कि है क्या है जो single column है single Column हमके क्ऐस बुक के बारे बढ़ रहे हैं हमेरा जो ऊपर हैडिंग डाल नहीं होती और चैस बुक ही लिखना होता है ठीक है हमकर लिखें कि कैस फुक तिक है और जो नाम है ना उस नाम लिखना होता है ठीक है तो क्या करेंगे हैं पर कि अगर single बढ़ा रहा हूं ठीक है तो मेरे पंस तरीके सोगा पहला आज एगा देट फिर पर्टिकुलर आज गुलर आज जनल फॉल्यों आमाउंट डेट गुलर जनल फॉल्यों आमाउंट date है particular journal folio amount date particular journal folio amount तो यह जो मेरे पास है यह है debit और यह है credit भाई जो डैबिट साइड को हम बोल सकते है रिस्टीप साइड है रिस्टीप साइड और जो क्रेडिट साइड होता है उसको बोल सकते हैं यह पेमेंट है ठीक है बसकिन आहरी है एक मेरे पास काई की एक रिस्टीप साइड है दूसरे क्या एक पेमेंट साइड है तो भाई देखो इधर ना हम वह सारी की सारी क्योंने के थेएंट्री का जिससे मालबं के एक्जांपल बोलता हूँ मैंने दो कि भाई मैंने इस Türkiye सेटियर मैंने कैस में किस में किल सेल के स्थम्स्तिया क्रें है अगर मैं कैस के इंद़ करता अधंङकर सुलकॉ नियुक्र एकाउंट डेबिट हो जाएगा और टू अगा सेल्स अकाउंट देखो भी पैसे मिल देना आप पैसे मिल देट क्यों लगाए सेल्स क्या लिए आप में तू पैसे मिल एकाउंट अगर। सेल्स अकाउंट ठीके मालों 10,000 का है बताओ इस एंट्री के अंतर मेरेको पैसे मिले होंगे तो मिले होंगे तो बैस सिंगल कॉलम पता लग गया ठीक है नेक्स्ट मेरे पाज जो है डबल कॉलम वे डेट पर्टिकुलर लेजर जर्नल फॉल्यों एमाउट फिर डेट पर्टिकुलर जर्नल फॉल्यों ओई है एक उन्हों जाओ प्रटिकुलर जर्नल फॉल्यों कैस बैंक ठीक है फिर डेट पर्टिकुलर जर्नल फॉल्यों ओऊ कैस बैंक तो क्या मेरे पास date particular journal for you cash bank date particular journal for you cash bank ठीक है यह मेरा हो गया debit side यह हो गया credit side वही इसमें भी same है debit side मेरे पास क्या है की receipt side होगा और credit side क्या होगा payment side दिखतो नहीं है इसके अंदर सुनो last का मेरे पास triple column है वो देख लो जो triple column है वही triple column के अंदर मेरे पास क्या है पर्टिकुलर फिर वही जन्नल फॉल लिए हो cash bank discount यहाँ पर date पर्टिकुलर जन्नल फॉल लिए हो cash bank और discount यहाँ पर देट पर्टिकुलर जन्नल फॉल लिए हो bank discount फिर यहाँ पर देट पर्टिकुलर जन्नल फॉल लिए हो cash bank discount यह हो गया मेरा debit side और यह है credit side भाई इस पर बस discount के बारे बता रहा हूं यहाँ पर जो discount होगा इस साइड तो पर पर दिसकाउट है वह है डिसकाउट एलाओ होगा और इस साइड है डिसकाउट डिसकाउट रेसीव लोटा को उससे पहले सुनो भाई तेखो इसमें ना जो तुम्हें बात के रियान लगा की चलनी है की वहार पास कहाए कि जो पर पास single column cash book है इस वहार पास debit side उसा receipt side बो लेंगे ठीक है वहार पास कहाए कि date particular of the laser laser folio अरे यहां पर laser folio कर ख़़ए कैस्बुक में ना मिर पास laser folio आता है और समय जर्नल folio आता है ठीक है क्योंकि हमार पास जिस तीच का देखो तुम्हें ध्यान किसे रखना है जिस तीच का अलग से मिर पास एकाउंट बनता है ना ठीक है उसमें हम क्या करेंगे laser folio और वहना जो मिर पास जो बांकी है उसमें क्या आता है जर्नल folio आता है ठीक है इसमें laser folio कर लो सुनो देखो जितनी बाते में तो बताई सारी सारी बात पहले पता होने चीए यह करने के बात ना हम कैसे करें कुछ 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 सब्टाइंगे ठीक है अब सबकोवाला चयप्टर आता है न लेजर पोस्टिंग आता है न वहीं घर से सारी सारे कुछन करके मुझे दुबारा चेक करवाओ हाँ लेजर वाला ठीक है और अभी मैं होमग लिखवा रहा हूं मुझे बढ़ने तक चाहिए ठीक है देख जो आपर जो पहले आज तारीक इतनी है 28 ठीक है तो 28 से भाई आज तुमारा पिन दो दो आज तक इतन चेहरे आज जिसक जने यहां वांच आजो पूरी पूरी थे को तेकर नर्ट बढ़ने पर सब्सक्राइब 爐ंश द्हूंच चलिन को चम्रण चाहिए खर घ्रेठ को पुर्ण मोरा च्ट यतरलेना और आमहरे पास है 31 तक है 31 एक माल लो एक ताइक तक जो जर्नल है ठीक है यह सारे के सारे वह यह काम होजाना चीद्या लगना ठीक करने क्या क्या इसके इंदर जो क्यों एक तता कि क्यों करने एक साथ प्रीदे पूरे के परे और तुमारा पास 555 है मैं सीथवzenın मैं जूरणल सकते हैं आपका है one word question और चांव जो मेरे पास कहा है कि व्न वर्ड वाले को सिंद में सिर्फ एक word में हमारे पास answer व्न वरर आउंसर वाले जो होते हैं ठीक है जो वन वर्ड आंसर है वो साइस है कि तुम्हें इसके अंदर कर ले ले बस में आ रही है ठीक है तो इन सब को कर लो फायत में रोगे थोड़ा